महापुरुसों के विचार चंद्र किरन के साथ स्रेस्ट होना कोई कारे नहीं बल्कि हमारी आदत है जिने हम बार-बार करते हैं लोहे के गर्म होने का इंतजार मत करो बल्कि अपनी तपन द्वारा इसे गर्म बनाओ यानि समय का इंतजार मत करो खुद ऐसा कोशिश करो कि समय आपके अनकूल हो जाए महान आत्माओं को हमेशा सामान्य मन से हिल्सक विरोध का सामना करना पड़ता है माइकल जॉर्डन ने कहा है मुझे अपने कैरियर में 9000 से अधिक शौट मिल गया है मैंने लगवर 300 गेम गवाय में मुझे गेम जितने का सौट लेने और मिस होने का भरोसा किया गया है मैं अपने जीवन में बार बार विखल रहता हूँ और इसलिए मैं आज सपल हूँ क्या आपको लगता है कि आप सोच सकते हैं कि कोई भी कार आप नहीं कर सकते हैं अगर लगता है तो आप नहीं कर सकते हैं तो क्या आप सही हैं पहले आपको खुद बदलना होगा जैसा कि आप दुनिया में देखना चाहते हैं अपने लक्ष को प्राप्त करने से जो आपको मिलता है वह इतना महत्पुर्ण नहीं है जितना कि आप अपने लक्ष को प्राप्त करने के द्वारा बनते हैं आप जीवन में जो कुछ भी चाहते हैं वे प्राप्त कर सकते हैं बस आप दूसरे लोगों की मदद करना शुरू करते हैं जो भी आप अपने जीवन में कुछ भी करते हैं एक फिल्वत जरूर खत्म हो जाएगा लेकिन सबसे महत्वपुर्ण यह है कि आप कुछ करते तो हैं इक्षा सभी उपलब्दियों का प्रारंबिक बिंदू है ना कि एक आसा है ना कि इक्षा बलकि एक गहरी धर्तन वाली इक्षा जो सब कुछ से परे है